हे दोस्तों नमस्कार, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम आप सबके लिए रीजनिंग के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आजकल के पेपर में कुछ ज़्यादा ही पूछे जा रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन जो काफ़ी ज़्यादा लेंदी होते हैं देखने में, और इनका जो, अ, हल भी होता है, सॉल्यूशन जो होता है वो थोड़ा मैथमेटिकल वे में होता है। तो आज मैं उस तरह के क्वेश्चन लेकर आया हूँ और इसी तरह के क्वेश्चन मैं आपको लगातार प्रोवाइड करवा रहा हूँ अपने चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं। तो यहाँ पर आज का जो पहला क्वेश्चन है देखिए आपके सामने क्या कह रहा है। प्रश्न कह रहा है कि दीपक और सतीश के बीच कितने छात्र बैठे हैं, आपको बताना है इसका उत्तर। लेकिन यहाँ पर आगे दिया गया है कि नीचे दिए गए कथनों को पढ़ना है, तो एक कथन दिया गया है। उसके बाद कह रहा है कि उपरोक्त प्रश्न का उत्तर देने के लिए नीचे दी गई किस अतिरिक्त जानकारी की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर देखा जाए तो कितने छात्रों का समूह है भाई, 20 छात्रों का समूह है। वो एक पंक्ति में बैठकर फिल्म देख रहा है, यानी कि टोटल जो छात्र हैं आपके 20 हैं, यानी कि एक यहाँ पर होगा और 20 यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर पहले नंबर का छात्र बैठेगा और आखिरी में आपका 20 नंबर का छात्र बैठेगा। अब कह रहा है जो राजेश जो है वो बाईं ओर से पांचवें स्थान पे है। बाईं ओर का मतलब तो ये तो पता ही ये होता है, ये आपका कौन सा होता है भाई, बाईं ओर होता है। तो राजेश जो है वो बाईं ओर से, बाईं ओर से आपका पांचवें प्लेस पर है। तो मान लेते हैं ये पांचवें प्लेस पर है। यहाँ पर कौन बैठा है, राजेश बैठा हुआ है। इसके अलावा कह रहा है सतीश के दाईं ओर पांच छात्र हैं। अब ये बाईं ओर से होता है, बाईं ओर से होता है, और अगर पूछा जाए किसके दाईं ओर, देखे ये होता है बाईं ओर से, और ये होता है, ये कोई बंदा है तो इसके इधर दायां और इसके इधर क्या होता है, बायां होता है। तो कह रहा है कि सतीश के दाईं ओर पांच छात्र हैं, यानी कि अगर हम सतीश को पंद्रहवें प्लेस पर बिठाएं तो देखिए इसके आगे सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस और ये बीस, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, पांच छात्र हो गए ना। तो ये तो आपका फिगर बन गया। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि सतीश के दाईं ओर पांच छात्र हैं, फिर कह रहा है कि दीपक, राजेश और सतीश के बीच पर कहीं पर बैठा है। अब दीपक जो है यहीं कहीं बीच में, कहीं इनके इनके बीच में बैठा है, ये नहीं पता कहाँ पर बैठा है। तो दीपक मान लीजिए कहीं यहीं पर होगा। अब इसके बीच में कितने हैं या इसके बीच में कितने हैं, ये हमें कोई आइडिया नहीं है। अब यहाँ पर कह रहा है कि उपरोक्त प्रश्न का उत्तर देने के लिए, उत्तर प्रश्न क्या था कि दीपक और सतीश के बीच में कितने छात्र हैं, यानी कि इनके बीच में कितने छात्र हैं, अगर ये हमें पता करना है तो किस अतिरिक्त ऑप्शन की आवश्यकता लगेगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो पहला कह रहा है कि दीपक के दाहिनी ओर सतीश की तुलना में अधिक छात्र होंगे। तो भाई ये तो सिंपल सी बात है, मुझे पता है कि यहाँ पर अगर आपका सतीश है, सतीश के दाहिनी ओर अगर पांच छात्र हैं तो दीपक, दीपक के तो और ज़्यादा होंगे, क्योंकि पाँच ही है और इनके बीच में आपका ये जो इनके बीच में होगा तो पाँच से ज़्यादा होंगे। तो भाई पहले प्रश्न की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पहले ऑप्शन में देखा जाए, पहले ऑप्शन तो हम पहले ही बता सकते थे। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि राजेश और आ, राजेश और सतीश के बीच में नौ छात्र हैं। अब देखा जाए ये पाँचवें स्थान पर है, ये पंद्रहवें स्थान पर है, यानी कि इनके बीच में भाई कितने छात्र होंगे? नौ छात्र होंगे। छठवां, सतवां, अठवां, देखिए छठवां, सतवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां और चौदहवां। तो टोटल गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ छात्र हैं ना। ये भी हमको ऑप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये तो हमें पहले से ही पता है। अब तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि दीपक के जो बाई ओर है, दीपक के बाई ओर आठ छात्र है। अब दीपक यहाँ पर है, अब इसके बाईं ओर आठ छात्र है, तो मुझे पता है पाँच छात्र ये भाई एक दो तीन चार पाँच और छः सात आठ छात्र हैं। तो हम लोग बता सकते हैं कि दीपक कौन से प्लेस पर होगा, नौवें प्लेस पर होगा। इस ऑप्शन से हम बता सकते हैं नौवें प्लेस पर होगा। और आप बताओ ये कौन से प्लेस पर है, पंद्रहवें प्लेस पर आपका सतीश है। तो नौ और पंद्रह के बीच में कितने छात्र होंगे, पाँच छात्र होंगे। तो हम लोग कौन से ऑप्शन से बता पाए ये आंसर, ऑप्शन नंबर सी से बता पाए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए क्या इसमें कुछ करना था आपको? बहुत ज़्यादा समय भी आपका क्वेश्चन नहीं लिया, लेकिन मैंने आपको थोड़ा सा अच्छे से समझाया है, इसी वजह से थोड़ा सा समय लग गया समझाने में, बट I hope समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन में बेसिकली कह क्या रहा था और आपको करना क्या था। ये चीज़ अगर आपको समझ में आ गई होगी तो आप इन तरह के क्वेश्चंस को बहुत ही आसानी से कर ले जाएंगे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान देखिएगा, थोड़ा सा टिपिकल है बट बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, अभी आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि भाई एक आदमी के पास दस रुपये और बीस रुपये और पचास रुपये के कुछ पैसे हैं। अब कह रहा है कि दस रुपये के नोटों की संख्या जो है वो बीस रुपये के नोटों की संख्या से बीस अधिक है और पचास रुपये के नोटों की संख्या से पचास अधिक है, ये कह रहा है ना। तो पचास आखिरी में तो हम मान लेते हैं पचास रुपये के नोटों की संख्या यक्स मान ले, थोड़ी देर के लिए कितना मान ले भाई, नोटों की संख्या मान लेते हैं यक्स। तो बताइए दस रुपये के नोटों की संख्या कितनी होगी? तो दस रुपये के नोटों की संख्या, भाई दस रुपये के नोटों की संख्या मुझे पता है कि दस रुपये के नोटों की जो संख्या है, देखिए दस रुपये के नोटों की संख्या पचास के नोट से पचास अधिक है, यानी कि पचास के नोट आपके यक्स है उससे पचास अधिक है। इसके अलावा ये जो दस रुपये के नोटों की संख्या जो थी वो बीस के नोट से बीस अधिक था। तो हम ये चीज़ बताइए लिख सकते हैं क्या? आप लोग बताइए क्या मैं सही लिख रहा हूँ? बीस रुपये की जो नोटों की संख्या आएगी क्या एक्स प्लस तीस लिख सकते हैं? अब आप कहेंगे क्यों? क्योंकि भाई मुझे पता है कि जो दस रुपये के नोटों की संख्या है वो बीस वाले से बीस अधिक है। अब बीस वाला अगर आपका एक्स प्लस तीस होगा तभी तो इसमें बीस ऐड करने पे एक्स प्लस पचास आएगा। तो बताइए ये तीन चीज़ हम लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं? अब इसी के बाद आपका जो आंसर है आएगा। अब देखिए पहला, अब हमें क्या निकालना है कि व्यक्ति के पास कुल कितनी राशि है। अब कुल राशि निकालने के लिए हमको एक्स का मान तो पता होना बहुत ज़्यादा मस्ट है, यानी कि पचास रुपये के नोटों की संख्या या दस रुपये के नोटों की संख्या किसी ना किसी का मान पता होना, हमें एक्स का मान कुल के पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है पचास रुपये के नोट की संख्या एक्स है। अब देखिए पहला ऑप्शन कह रहा है कि बीस के नोट की संख्या पचास के नोट से तीस अधिक है। ये तो हमें ऑलरेडी पता है ना भाई, बीस के नोटों की संख्या देखिए पचास का नोट एक्स था उससे तीस अधिक है, ये तो हमें ऑलरेडी पता है, तो इस ऑप्शन की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी।
ऑप्शन दो कह रहा है कि बीस रुपये, सॉरी यहाँ पर पचास रुपये की नोट की संख्या बीस के नोट से तीस कम है। अब भाई पचास रुपये की नोट की संख्या देखा जाए बीस के नोट से तीस कम है, ये भी भाई हमें पता है, तो इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब थर्ड वाले ऑप्शन को देखो ध्यान से, कह रहा है कि दस रुपये के नोट की संख्या सबसे अधिक है और पचास के नोट की संख्या सबसे कम है। तो भाई ये तो हमको पता है कि पचास के नोट की संख्या यक्स है, यानी कि ये सबसे कम है, और दस की नोट की संख्या एक्स प्लस पचास यानी कि ये सबसे ज़्यादा है, तो ये भी हमें पता है। तो यहाँ पर भी ऑप्शन नंबर सी की भी जरूरत हमें नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की जरूरत पड़ेगी, क्यों पड़ेगी वो हम देख लेते हैं, क्योंकि एक ही ऑप्शन बचा है तो पड़ेगी ही पड़ेगी। अब देख लेते हैं क्यों पड़ेगी। तो यहाँ पर कह रहा है कि सभी मूल्य के नोट की कुल संख्या जो है दो सौ है। अब मुझे पता चल गया कि इनका, इनका, इनका सबका योग कितना है, सभी नोटों की संख्या का योग कितना है, दो सौ है। तो हम आराम से एक्स का मान निकाल सकते हैं। देखिए इनको जोड़ो यक्स प्लस दस के नोटों की संख्या एक्स प्लस पचास और प्लस बीस के नोटों की संख्या एक्स प्लस तीस। अब इन सबको जोड़ डालोगे तो देखिए एक्स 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 तीन एक्स और ये बराबर आपका दो, दो सौ यहाँ पर दिया, तो एक्स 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 तीन एक्स और यहाँ पर पचास तीस अस्सी आएगा, अस्सी को उधर घटा देंगे तो दो सौ में से अस्सी घटाओ एक सौ बीस आ जाएगा। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा सर, तीन चौका बारह यानी कि चालीस आ गया। तो हम कह सकते हैं पचास के नोटों की संख्या आपकी चालीस होगी और दस के नोटों की संख्या पचास प्लस चालीस, चालीस प्लस पचास यानी कि नब्बे हो जाएगी और बीस के नोटों की संख्या चालीस प्लस तीस यानी कि सत्तर हो जाएगी। अब बताओ अगर पचास रुपये के चालीस नोट हैं, दस रुपये के नब्बे नोट हैं और इसके सत्तर नोट है बीस रुपये के, तो क्या आप कुल नोटों की संख्या, कुल आ, क्या बोलते हैं रुपयों की संख्या बता सकते हो कि नहीं बता सकते हो? तो ये आपका एक छोटा सा होमवर्क हो जाता है कि आपको बताना है कमेंट करके कि कुल रुपयों की संख्या कितनी होगी। वैसे क्वेश्चन में नहीं पूछा गया है, बट आपके जनरल नॉलेज के लिए, आपकी बुद्धि परीक्षण के लिए मैं आपको ये क्वेश्चन दे रहा हूँ कि अगर आपके पास इतने इतने नोट हैं तो कितने रुपए आपके पास होंगे। समझ में आ गया सर? क्योंकि ये तो बहुत आसान है, आप लोग कर ही सकते हो। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब देखिए यहाँ पर उसी तरह के एक और क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग किया गया है। देखिए कह रहा है कि एक व्यक्ति के पास पाँच रुपये, दो रुपये और एक रुपये के मूल्य वर्ग के सिक्कों के रूप में धन है, यानी कि पाँच रुपये के सिक्के हैं, दो रुपये के सिक्के हैं और एक रुपये के सिक्के हैं। अब सिक्कों की कुल संख्या भी पता है एक सौ पचास है, तो उस व्यक्ति के पास कुल कितनी राशि है आपको ये बताना है। तो किस अतिरिक्त जानकारी की आवश्यकता होगी ये हमें बताना है। अब मुझे अगर पता है कि पाँच रुपये की और दो रुपये के और एक रुपये के कुल कितने सिक्के हैं, अगर हमको ये पता चल जाए कि कितने कितने सिक्के किसके किसके हैं, तो हमको पता चल जाएगा कि हमारे पास कुल राशि कितनी है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, कह रहा है कि पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या पच्चीस थी। अब भाई पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या अगर पच्चीस है तो क्या हम लोग निकाल सकते हैं इससे? देखिए पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या पच्चीस है। अब देखिए मुझे सिर्फ पाँच का पता चला, दो का पता है नहीं पता है, एक का पता है नहीं पता है, तो दो और एक का अगर किसी दो का पता हो तीसरे का पूछे आप निकाल सकते हैं क्योंकि आपका टोटल दिया गया है। तो यहाँ पर पहले ऑप्शन की जो मदद से हम लोग कुल रुपयों की संख्या या कुल अपनी राशि की संख्या नहीं निकाल सकते हैं। अब दूसरा कह रहा है कि यहाँ पर एक रुपया, दो रुपया और पाँच रुपये के सिक्कों का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है।
अगर हम ऑप्शन नंबर दो की बात करें, देखिए ध्यान से क्या कह रहा है, एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्कों का अनुपात दिया गया है, कितना, एक अनुपाते दो अनुपाते पाँच। तो क्या हम लोग, सॉरी तीन अनुपाते दो अनुपाते एक, क्या हम लोग इससे निकाल सकते हैं? मुझे पता है अगर इनका अनुपात तीन अनुपाते दो अनुपाते एक है तो तीन यक्स प्लस दो यक्स, यानी कि इसको इनका अनुपात से जब हटाओगे तो तीन एक्स प्लस दो एक्स प्लस एक्स, ये कुल सिक्कों की संख्या आएगी। और कितनी दी गई है, एक सौ पचास दी गई है। इनको जोड़ो तीन दो पाँच एक छः एक्स, छः एक्स बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ पचास। क्या छः से कटेगा ये भाई? छः से काटिए, छः, तिया छः दूनी बारह, यहाँ पर तीन से बजा छः पंचे तीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ होता है, यानी कि x का मान कितना आ गया, पच्चीस। तो अब बताइए हम अगर x का मान आ गया तो भाई ये एक रुपये के सिक्के थे, ये दो रुपये के सिक्के थे, ये पाँच रुपये के सिक्के थे, तो एक रुपये के सिक्के कितने हैं, तीन एक्स, यानी कि पच्चीस तिया पचहत्तर हो जाएगा। दो रुपये के सिक्के कितने हैं, पच्चीस दूना पचास हो जाएगा। और तीन रुपये के सिक्के कितने हैं, पच्चीस और सॉरी पच्चीस और पचास और पच्चीस एक नम पच्चीस हो जाएगा, ये पाँच रुपये के सिक्के हो गए। तो आपको पता चल गया कि एक रुपये के अगर आपके पचहत्तर सिक्के हैं तो आपके पास पचहत्तर रुपये हो जाएंगे। दो रुपये के पचास सिक्के हैं, यानी कि पचास सिक्के आपके दो रुपये के हैं, तो पचास दूना सौ रुपये आपका हो जाएगा। और आपका पच्चीस पैसे के यहाँ पर पच्चीस सॉरी पाँच रुपये के पच्चीस सिक्के, यानी कि पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस रुपया हो जाएगा। और इन सबको अगर हम लोग ऐड कर लेंगे तो देखिए ध्यान से, ये पचहत्तर और एक सौ पच्चीस अगर इनको जोड़ेंगे तो दो सौ, दो सौ एक कितना हो जाएगा, तीन सौ रुपये। तो आपका तीन सौ रुपये आ भी गया और आपके कौन से ऑप्शन की मदद से आया, ऑप्शन नंबर बी की मदद से आया। तो हमारा ऑप्शन नंबर जो बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे हम देखना चाहें तो देख सकते हैं, बट आपको समय क्यों गंवाना है, जब आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी से तो आप लोग ऑप्शन नंबर बी पे टिक करके आगे बढ़ सकते हैं ना सर। तो बताइए क्या आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन I hope समझ में आ गया होगा। बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। और इस तरह के क्वेश्चन जो है आपके पेपर में देखने को मिलते रहते हैं, तभी मैं आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ। समझ में आ गया सर? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या कह रहा है। आ, कह रहा है कि यहाँ पर वही सेम चीज़ है कि हर्षद की आयु उसके बेटे विजय की आयु से चार गुनी है। अब हर्षद की आयु जो है उसका बेटा मान लेते हैं विजय, विजय की आयु से चार गुनी है, यानी कि हर्षद बराबर चार भी हो जाएगा। अब मैंने एच और वी इसलिए लिया है जिससे आपको हर H for Harshad, V for Vijay याद रहे। और विजय की आयु, विजय कौन उसका बेटा है। उसके साथ ही साथ कह रहा है चार साल पहले सुधा की आयु उसके बेटे की वर्तमान, बेटे के बेटे विजय की आयु की छः गुनी थी। अब मान लेते हैं सुधा की ये देखिए वर्तमान आयु एच है, वर्तमान आयु वी है, और सुधा की वर्तमान आयु कितने मान लेते हैं, एस मान लेते हैं। अब देखिए कह रहा है कि चार साल पहले, यानी कि एस माइनस फोर, चार साल पहले अपने बेटे, देखिए उसके बेटे विजय की आयु की छः गुनी थी, तो उसे उसके बेटे विजय की आयु यानी कि विजय का छः वर, चार वर्ष पहले चार वी माइनस फोर होगा। अब इसका कितना गुना था, छः गुना था। अब वी माइनस फोर क्यों किया और एस माइनस फोर क्यों किया, क्योंकि यहाँ पर चार साल पहले कह रहा था, तो चार साल पहले अगर सुधा की वर्तमान एज एस है तो चार साल पहले एस माइनस फोर होगा, और इसी तरह अगर विजय की वर्तमान एज we है तो चार साल पहले वी माइनस फोर होगी, तो विजय की आयु की छः गुनी थी तो विजय की आयु की छः गुनी थी, हमने ये कर दिया। अब यहाँ पर कह रहा कि अगर हमें सुधा की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है तो कैसे ज्ञात करेंगे। अब पहला ऑप्शन यहाँ पर देखते हैं, हमें देखो एच बराबर फोर भी पता है, एस माइनस फोर बराबर सिक्स, वी माइनस फोर पता है, तो क्या चीज़ एक्स्ट्रा पता चल जाए जिससे हम लोग का आंसर जो है आ जाएगा, सुधा की वर्तमान आयु आ जाएगी। कैसे, पहला ऑप्शन देखिए, क्या पहले पहले ऑप्शन की मदद लेते हैं। कह रहा है चार वर्ष के बाद हर्षद और सुधा की आयु में चार वर्ष का अंतर होगा। अब चार वर्ष, देखिए आपको एक चीज़ ये पता है और आपको एक चीज़ ये पता है। अब तीसरी चीज़ कह रहा है चार वर्ष के हर्षद और सुधा की आयु में चार वर्ष का अंतर रहेगा, यानी कि हर्षद माइनस सुधा, सॉरी यहाँ पर एक चीज़ मेरी गलती गलती ये हो रही है, चार वर्ष बाद कह रहा है तो चार वर्ष बाद कह रहा है तो चार वर्ष बाद हम लेंगे, तो चार वर्ष बाद बताइए अगर हर्षद की आयु अभी एच है तो चार वर्ष बाद कितनी होगी, एच प्लस चार होगी। और वैसे भी एक चीज़ और ध्यान रखो यार, मतलब थोड़ा सा मैं आपकी हेल्प के लिए बता देता हूँ, आपके शॉर्ट के लिए बता देता हूँ कि अगर आप कभी गलती ना करो तो एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि जो आयु में अंतर होता है, आयु में जो अंतर होता है, चाहे चार वर्ष बाद हो, चाहे दस वर्ष बाद हो, चाहे बीस वर्ष बाद हो या दस वर्ष पहले हो, हमेशा समान होता है। क्यों समान होता है? क्योंकि आपको एक बात बताओ, जैसे मान लीजिए मेरी एज अभी आज मेरी एज ट्वेंटी फोर है और मान लीजिए मेरे भाई की एज ट्वेंटी थ्री है, तो आज मेरे मेरे भाई के बीच में अंतर कितना होगा, एक वर्ष का होगा। अगर पूछा जाए दो साल बाद, तो दो साल बाद मेरी एज कितनी होगी, छब्बीस, और दो साल बाद मेरे भाई की एज कितनी होगी, पच्चीस, ये तो होगी। और तब अंतर निकालो कितना आएगा, एक आएगा। तो अंतर जो होता है वो चाहे चार साल पहले पूछे चाहे चार साल बाद पूछे, आपका हमेशा एक ही होता है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में ऑप्शन में कह रहा है, ऑप्शन में क्या कह रहा है कि भाई चार वर्ष बाद हर्षद और सुधा की आयु में चार वर्ष का अंतर होगा। तो हमें एक चीज़ पता चल गया कि हर्षद की आयु की और सुधा की आयु में अंतर कितने वर्ष का है भाई, चार वर्ष का है। तो अगर एच माइनस एस बराबर फोर है तो क्या हम लोग सुधा की आयु निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं कैसे, देखो ध्यान से, एच बराबर क्या आपका फोर we है, तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम लोग, फोर भी रख सकते हैं, माइनस एस बराबर बराबर कितना आएगा आपका, चार आएगा। अब देखिए आपके पास दो इक्वेशन है, दो इक्वेशन ऐसे हैं जिसमें एस और वी है, और यहाँ पर भी देखा जाए एस और वी है। तो हमेशा याद रखिएगा, अभी मैं आपको निकाल के दिखा भी दूंगा कैसे आंसर आएगा, बट एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आपको जल्दी क्वेश्चन करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको आयु तो पूछा नहीं है, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी दो इक्वेशन आपके ऐसे मिल जाए जहाँ पर दो चीज़ें आपकी नहीं पता हो, जैसे यहाँ पर यस नहीं पता है, वी नहीं पता है, और इस इक्वेशन में भी एस नहीं पता है, वी नहीं पता है, तो इन दोनों इक्वेशंस की मदद से हम लोग एस और वी का मान निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं वो मैं आपको बीजगणित के नियम से बता देता हूँ कैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर आप इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पर पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, तो आपका जो आंसर है वो यहाँ पर आ गया। अब मैं आगे थोड़ा सा आपको आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए समझा देता हूँ कि कैसे निकलेगा। देखिए एस माइनस फोर और सिक्स भी माइनस सिक्स, देखिए इसको हल कर सकते हैं, एस माइनस फोर, यहाँ पर देखिए एस माइनस फोर बराबर आ जाएगा छः भी माइनस छः चौका चौबीस आ जाएगा। अब एक काम करिए, एस और फ-, इसको एक साथ ले लीजिए। अब देखिए सिक्स भी को इधर लेकर के आएंगे तो यहाँ पर देखिए, चलिए एक्स को इधर लेकर के आओ और चौबीस को इधर लेके आओ, तो देखिए एस उधर जाएगा तो मान लीजिए इधर छः भी था तो सिक्स भी माइनस एस हो जाएगा बराबर चौबीस। देखिए ये जो चौबीस है इधर जाएगा तो प्लस चौबीस हो जाएगा और प्लस चौबीस माइनस चार कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी कि एक equation four V minus S था, एक equation four V minus S, six V minus S आ गया, सॉरी यहाँ पर सिक्स we plus S होगा। ये चीज़ थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि एस इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, नहीं माइनस ही होगा, माफ़ कीजिएगा, तो माइनस ही होगा। तो यहाँ पर इसको हल कर लो, सिक्स भी माइनस एस बराबर कितना आपका बीस है, इसको आप माइनस करके, इसको ये माइनस है, ये माइनस है, इसको प्लस कर लो, इसको माइनस कर लो, इसको माइनस कर दो, तो चार में से छः गया माइनस दो भी बराबर माइनस कितना आ जाएगा आपका सोलह आ जाएगा, यानी कि यहाँ से दो अठे सोलह। तो एक चीज़ मुझे पता चल गया कि विजय की जो एज है, वर्तमान एज कितनी है, आठ वर्ष है। अगर विजय की वर्तमान एज आठ वर्ष है तो यहाँ से हर्ष की भी आ जाएगी चार अठे बत्तीस एज। अब अगर हर्ष की आ गई तो बताओ इनके और इनके एज में कितने वर्ष का अंतर था, चार वर्ष का अंतर था, यानी कि अगर एच या हर्षद की एज बत्तीस आ गई तो इसकी एज कितनी हो जाएगी, अट्ठाईस वर्ष हो जाएगी। तो आप निकाल सकते हो, ऐसे आसानी से निकाल सकते हो, लेकिन हमें कहाँ तक पूछा था, हमें बस ये पता करना था कौन से ऑप्शन की जरूरत पड़ेगी, तो हमें ये पूरा निकालना नहीं है कितना आया, हमें यही पता चल गया। और वो हमने आपको जो तरीका बताया कि दो इक्वेशन में अगर दो वैल्यू आपकी नहीं पता है तो आप उन दोनों इक्वेशन की मदद से उन दोनों वैल्यू को निकाल सकते हो। हमें यहाँ पर सुधा की वर्तमान एज पूछ रही थी तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट की मदद से हम लोग निकाल सकते थे, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो कितना भी बड़ा क्वेश्चन हो, बस आपको थोड़ा सा दिमाग का यूज करना है, थोड़ा सा तर्क का यूज करना है, आपका आंसर जो है बहुत ही आसानी से आ जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आखिरी क्वेश्चन है और ध्यान से देखिएगा, मैं आपको समझा देता हूँ और आपको कमेंट करके इसका जवाब देना है, ये आपका होमवर्क रहेगा। और अभी मैं कम क्वेश्चन रखा हूँ, बट आपके लिए अगले से बहुत और ज़्यादा क्वेश्चन लेकर के आऊँगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में मैं समझा दे रहा हूँ क्या है कि किसी कक्षा में दिनेश का रोल नंबर पता है और जबकि उमा का रोल नंबर पता है, और दमयंती का रोल नंबर आपको क्या है पता करना है। तो यहाँ पर दमयंती का रोल नंबर क्या है आपको पता करना है। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आए तो एक चीज़ हमेशा याद रखना कि अगर आपसे बोला जाए कि भाई उमा का रोल नंबर सोलह है तो दमयंती का रोल नंबर बताओ, तो अगर आपसे बोला जाए कि उमा के एक पहले या उमा के एक बाद है, तो वो ऑप्शन हमेशा गलत होता है, क्योंकि यहाँ पर हमें एक चीज़ फिक्स नहीं है कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं क्लास में, तो क्या पता सोलह ही स्टूडेंट्स हो, क्या पता बीस स्टूडेंट हो, क्या पता पच्चीस स्टूडेंट हो, तो आप कभी भी नंबर से नहीं निकाल सकते हो। तो यहाँ पर जैसे पहला ऑप्शन कह रहा है कि, कि कक्षा में बीस छात्र हैं, तो क्या इससे निकाल पाओगे? नहीं निकाल पाओगे। ऐसे चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग को मैंने हिंट दे दिया है कैसे निकालना है। तो देखते हैं कौन इसका जवाब जो है बिल्कुल सही सही बिल्कुल करेक्ट रूप में देता है, जिससे आप लोग करेक्ट आंसर जो है वो निकाल सको। तो ये आपका होमवर्क है। अगर नहीं आता है, अगर देखते हैं ज़्यादातर लोग इसके जवाब सही देते हैं तो अच्छी बात रहेगी, नहीं अगर सही देंगे तो मैं आपको अगले वीडियो में इसका जो सोल्यूशन है दे दूंगा, वो मैं आपको गारंटीड रूप से दे दूंगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मुझे पता है कि थोड़े से टिपिकल क्वेश्चन थे यहाँ पर, ये जो क्वेश्चन यहाँ पर मैंने आपको समझाया, हो सकता है आपको एक बार में ना समझ में आया हो तो एक बार वीडियो को रिपीट करके इस वाले क्वेश्चन को देख सकते हो रिपीट करके। और इसके अलावा दोस्तों स्टडी मटेरियल आपको चाहिए तो मैं आपको बताना चाहूँगा, स्टडी मटेरियल के लिए आप लोग हमारी वेबसाइट जॉब सरकारी अड्डा डॉट इन से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर मैं लगातार आपके लिए, अ, स्टडी मटेरियल जो है प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका जो लिंक है मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर के आप जुड़ सकते हैं। स्पीड टेस्ट, मॉक टेस्ट और करंट अफेयर टेस्ट आपको वहाँ पर डेली देखने को मिलते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।